आज की recipe recipe नहीं, एक आविष्कार है जो खाने में बहुत ही मज़ेदार है। अब ये आविष्कार क्यों हुआ, कैसे हुआ, इसकी पूरी कहानी मैं आपके साथ वीडियो में ज़रूर शेयर करूंगी। वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करना और लास्ट तक पूरा देखना। जी हाँ दोस्तों, City Kitchen में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद करती हूँ सब लोग मज़े में होंगे। आइए बिल्कुल नई recipe शुरू करते हैं और recipe है एक कटोरा बची हुई खिचड़ी को ठिकाने लगाने की। <laughs> चौंक गए ना, आगे और भी चौंकने वाले हैं आप लोग, देखते जाइए। हुआ ये, कल मैं घर पे नहीं थी और मेरे बच्चों ने खिचड़ी बनाई, उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया खिचड़ी बनाने का। तो ढेर सारी दाल चावल ली, ढेर सारा पानी डाला। अब ये खिचड़ी आप देख सकते हैं बिल्कुल गीली बन गई थी, तो इसके फ्राइड राइस तो बन नहीं सकते थे। तो बस मुझे कुछ समझ नहीं आया। सुबह जब फ्रिज खोला, खिचड़ी देखी और बस मैंने मिक्सर ग्राइंडर में उसको इस तरह डाल दिया और एक कप सूजी डाल दी है, एक कप इसमें मैं दूध डाल रही हूँ। अब इसका फ्लेवर बढ़ाने के लिए यहाँ थोड़ा सा धनिया, हरी मिर्च और लहसुन डाल रहे हैं। और इसके साथ ही अब क्या करेंगे, इसमें नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार। ये देखिए मैंने यहाँ पर नमक डाल दिया है और इसके साथ ही मैं इसका स्वाद बढ़ाने के लिए यहाँ पर थोड़ा सा डालूंगी गरम मसाला। आप मसाले अपने हिसाब से ले सकते हैं। अब बस इसका ढक्कन लगाएंगे, बंद करेंगे और इसको हम पीस लेंगे। तो यहाँ पर इसे पीसने के बाद मैंने पाँच मिनट का रेस्ट दिया है और पाँच मिनट के बाद मैं इसे चेक कर रही हूँ। ये देखिए बहुत बढ़िया स्मूथ बैटर तैयार हो गया, यही मुझे चाहिए था। और अब यहाँ चुटकी चुटकी भर बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर, खाने वाला सोडा और पाउडर ऐड कर देंगे। और क्योंकि मेरे पास इनो नहीं था, अगर इनो है तो आप वो डाल देना, बढ़िया रहेगा। थोड़ा पानी डालकर एक्टिवेट किया और इसके साथ ही हम इसको फटाफट से मिला लेंगे। बहुत ज़्यादा नहीं चलाना है, हल्के हाथ से हमने इसको मिक्स करना है। मैं मिक्सर ग्राइंडर में ही ये काम कर रही हूँ ताकि बर्तन कम गंदे हों। और ये देखिए कितना स्मूथ बैटर बनके तैयार हो गया है। अब भाई इसका क्या बनने वाला है मुझे भी नहीं पता, बस देखते जाइए। बैटर तैयार हो चुका है और मैंने एक तवा गरम कर लिया है। तो कोशिश कीजिए नॉन स्टिक तवा लेने की। और इस तवे पर मैंने इस बैटर को फैला दिया है किसी चीला या उत्पम की तरह। लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता दूं, ना तो ये चीला है ना तो ये उत्पम है। अब ये है क्या, इसका नामकरण आप ही कर लीजिए भाई, मुझे कमेंट करके बताइए क्या नाम ठीक रहेगा इस recipe के लिए। बैटर को हमने फैला दिया है और फैलाने के बाद क्या करते हैं, इस पे थोड़ी सी सब्जियां डाल देते हैं टेस्ट बढ़ाने के लिए। तो मैंने थोड़ा प्याज काट लिया, थोड़ी हरी मिर्च काट ली है, वो मैं फैला रही हूँ। और मैं मुझको फ्रिज में एक गाजर भी मिला, तो मैंने गाजर को कद्दूकस कर लिया है।
वो भी मैंने इस पर फैला दिया इस तरीके से। तो दोस्तों याद दिला दूं, अगर आप चैनल पर नए हैं और recipe पसंद आ रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। और सब्सक्राइब बटन के सामने जो ऑल लिखा होता है ना, घंटी, उसको ज़रूर दबा दें, जिससे आपको रोज़ाना नोटिफिकेशन मिलती रहे। अब ये सारी सब्जियां डालने के बाद हम क्या करेंगे, इस पर हल्का सा तेल लगा देंगे, ऑप्शनल है, आप स्किप कर सकते हैं, और इसे ढक कर दो मिनट के लिए पका लेंगे, या तब तक जब तक कि आपको ऊपर की लेयर जो है थोड़ी ड्राई ना नज़र आ जाए और नीचे से ये तवा ना छोड़ दे, जिससे कि आप आसानी से पलट सकें। ये देखिए, जब ये ऊपर से ड्राई हो जाए तब आपने इसको पलटना है, उससे पहले मत हिलाना वरना टूट सकता है ये। और भाई देखने में तो ठीक ठाक ही लग रहा है, देखते जाइए आगे क्या बनता है। अब बस इसको स्पैचुला से हमने पलट दिया है, ये देखिए आसानी से पलट गया है और बढ़िया सिक गया है यहाँ से। तो पलट कर फिर से दो मिनट के लिए सेंक लेते हैं और देखिए क्या बन के तैयार हुआ है। माय गॉड, देखने में तो सुंदर लग रहा है, यकीन जानिए खाने में बहुत मज़ेदार बन गया था ये। बाई चांस आज का आविष्कार सफल हो गया। तो अगली बार जब कभी आप बाहर जाएं और आपके बच्चे घर में खिचड़ी बनाएं तो अगले दिन टेंशन मत लेना, ये आविष्कार आप भी ज़रूर ट्राई करना। भाई बहुत ज़बरदस्त recipe बन के तैयार हो चुकी है। तो मुझे कमेंट करके बताना आज की recipe आपको कैसी लगी है और एक बार ज़रूर ट्राई करना। और वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करना और सब्सक्राइब करना। आज की वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं कल एक नई recipe के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।